चलचित्र अभियान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
हमारी जो बची ज़मीन, जो बाकी बची हुई है, उसे भी हड़पने की तैयारी कर ली।
तो हमें तो सारी दिक्कत हो रही है। जो हमारे आदमी मर मरा गए तो वे क्या करेंगे आएगा।
भाई ठीक है, मुआवजा ना तो हमारा कृषि कानून तो है, हम किसान तो हैं और भी किसान परेशान हैं।
तो आपकी जो ज़मीनें हैं वो किस तरह का मामला है?
हमारी जो योजना है वो आवासीय योजना है। इमरजेंसी क्लोज का इस्तेमाल कर कर एक बहुफसली ज़मीन को बंजर बताकर और कुछ असामाजिक तत्व अपने साथ लगाकर भोले भाले किसानों को अपनी ओर अपने पाले में लिया और षड्यंत्रकारी जो शक्तियां हैं उनका इस्तेमाल कर किसानों की ज़मीन को हड़पने का काम किया है।
5 साल हमारे इस आंदोलन को चलते हो गए, 2 दिसंबर को हो जाएंगे। वो तो हमारी सुन ही नहीं रहे थे। हमारी जो बची ज़मीन, जो बाकी बची हुई है, उसे भी हड़पने की तैयारी कर ली। हम मजबूरन जिंदा समाधि में बैठे।
कितने परिवार इसकी चपेट में आएंगे
1000-1200 परिवार है इसमें और 2614 एकड़ ज़मीन हमारी गई है।
और कितने गांव हैं अभी? तो आपसे किस रेट में सरकार ने ज़मीनें ली थी और अब किस रेट में बेच रही है अभी?
1100 रुपया मीटर के हिसाब से इन्होंने ले लिया।
40 से 50 के बीच करीब।
40-50 के करीब इन्होंने बेचनी शुरू करी है।
और आज ये अपनी ज़मीन को 5 करोड़ रुपए बीघा के हिसाब से 50,000 रुपये मीटर के हिसाब से उसे बेचने का काम कर रहे हैं। और योजना कहती है कि नो प्रॉफिट नो लॉस पे हम काम करते हैं।
साफ स्पष्ट करा उन्होंने, मुआवजा तो तुम्हारा है ही नहीं। भाई ठीक है, मुआवजा ना तो हमारा कृषि कानून तो है, हम किसान तो हैं और भी किसान परेशान हैं, तो हम क्यों ना इस कृषि कानून पर संशोधन की बात करें।
उत्तर प्रदेश में अब 2022 में चुनाव भी है, आप किस तरह से देख रहे हैं?
मेरा तो सभी नौजवानों से यही अनुरोध है कि अपनी पेट का जो सवाल है उस सवाल को सबसे पहले टिक मार करें, धर्म की अफीम को ना खाएं। इन लोगों ने इस देश में हिंदू मुसलमान के नाम पर जो ध्रुवीकरण किया है, ये लोग अब चुनाव आते ही फिर अब्बा जान, मदरसे, मस्जिद, धर्म, गाय, भैंस, बकरी, इन मुद्दों पर फिर ये चुनाव लड़ रहे हैं।
जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान।
ये सरकार निकम्मी है,
ये सरकार बदलनी है,
ये सरकार निकम्मी है,
ये सरकार बदलनी है।
किसानों का सम्मान करो
वरना कुर्सी छोड़ दो। हमारे आदमी जब यहाँ है तो तुमने बताओ गड्ढों में हमारे आदमी पड़े हैं, तो हमें तो सारी दिक्कत हो रही है। जो हमारे आदमी मर मरा गए तो वे क्या करेंगे आएगा, और हम क्या करेंगे इस माल का? हमारे बालक बेरोजगार हैं।
जो किसानों की बात करेगा
वही देश में राज करेगा।
जय जवान जय जवान
जय किसान, जय किसान।
समस्या हो रही है सरकार के।
हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन महिला के पास ही होता है भैया, आदमी तो करके लाता, लेकिन परेशानी से तो महिला गुजरती है।
लेकिन सरकार तो एक तरफ कह रही है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, महिलाओं का सम्मान।
कुछ नहीं कर रही सरकार ही मरने का काम कर रही है।
कहने का काम है।
बेटी के लिए क्या किसी ने पैसे दे दिए? जमीन तो सारी हड़प ली। कौन अपनी बेटी का ब्याह कैसे करेगा कोई बताओ? गरीब आदमी कहाँ से लाएगा पैसा उसके लिए?
आगे क्या सोच रहे हैं आंदोलन
हम बैठे रहेंगे, अपनी एक आखिरी सांस तक लड़ाई करेंगे, अपना हक लेके रहेंगे, छोड़ देंगे नहीं बिल्कुल।
सांस तक लड़ाई करेंगे भैया।
जय जवान
जय किसान,
हम किसानों के साथ हैं।
माता की जमीन हमारी आपकी
नहीं किसी के बाप की।
जो किसानों की बात करेगा
वही देश में राज करेगा।